नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का fast study planner YouTube channel पर। साथियों, आरबीआई ग्रेड बी ऑफिसर का ये शॉर्ट नोटिस है, कल इसका डिटेल नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। देखिए 270 वैकेंसियों पर ये जनरल रिक्रूटमेंट है और 29 वैकेंसी ग्रेड बी डीआर की हैं और 23 वैकेंसी भी इसकी हैं। तो आप यदि इसमें जो सामान्य रिक्रूटमेंट है वो 270 वैकेंसियों पर है। 28 जनवरी से इसके ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और 6 फरवरी तक आप भर सकते हैं। देखिए, मैं आपको पिछले नोटिफिकेशन के आधार पर बताता हूँ इसकी सभी इम्पोर्टेंट। देखिए, 2019 का नोटिफिकेशन है आरबीआई ग्रेड बी का। इसके माध्यम से मैं आपको सभी इसकी, देखिए ये 2019 में ये वैकेंसीज थी। इसमें आरबीआई ग्रेड बी बहुत ही अच्छी जॉब है। इसमें आपको देखिए फैसिलिटी के मामले में बहुत ही काफ़ी अच्छी जॉब है। बैंक एकोमोडेशन, ये सभी फैसिलिटीज़ आपको मिलेंगी जो और किसी गवर्नमेंट जॉब में इतनी अधिक फैसिलिटी नहीं मिलती है। देख सकते हैं आप यहाँ पर एज लिमिट आपकी 21 से 30 वर्ष के बीच होती है। इसमें इसकी eligibility में आपके यदि टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन में 60% से अबोव मार्क्स हैं तो आप इसका ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं आरबीआई ग्रेड बी का। इसके अलावा देखिए यहाँ पर है जो जनरल रिक्रूटमेंट है ग्रेड बी की, इसमें आपके टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन में 60% से अबोव मार्क्स वाले इसका ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। बहुत सी यूनिवर्सिटियों में सीजीपीए का सिस्टम होता है, तो यदि ये पॉइंट्स आपके हैं तो इन्हें परसेंटेज में इस तरह क्वालिफाई किया जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं अपना सीजीपीए। एक ख़ास बात यह है कि इसमें आपको छः अटैम्प्ट मिलते हैं सिर्फ। यदि आपने इससे पहले टेस्ट दिया है इसका आरबीआई ग्रेड बी का और छः बार आप दे चुके हैं तो अब इसका आप टेस्ट नहीं दे सकते। यदि आप फ्रेशर हैं तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। एग्जामिनेशन स्कीम के बारे में मैं आपको बताता हूँ। इसमें इसमें प्री, मेंस और इंटरव्यू तीन होते हैं। प्री इसका 200 मार्क्स का होता है, मेंस इसका 300 मार्क्स का होता है और 50 नंबर का शायद इसमें इंटरव्यू है। देखिए ये 200 मार्क्स का आपका प्री है, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप है ये, और इसमें general awareness, English, quantitative aptitude और रीजनिंग। देखिए जनरल अवेयरनेस के इसमें आते हैं 80 क्वेश्चन और रीजनिंग के आते हैं 60 क्वेश्चन। इसके अलावा ये इंग्लिश और क्वांटिट्यूड एप्टीट्यूड इसके हैं इसमें 30-30 नंबर। तो टोटल 200 नंबर की आपकी ये परीक्षा है।
120 मिनट है इसमें आपके, दो घंटे की परीक्षा है और इसमें वन बाई फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग भी होती है। स्टेज टू देखिए आपका ये है, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप है, paper one economic and social issues, second paper है एस्से, वो सॉरी दोस्तों इंग्लिश राइटिंग स्किल का, ये डिस्क्रिप्टिव होगा आपका। और थर्ड पेपर है फाइनेंस एंड मैनेजमेंट। ये टोटल सौ सौ नंबर के हैं ये तीनों। इसके बाद आपका इंटरव्यू होता है जो पचास मार्क्स का है। तो यही exam pattern आपका रहने वाला है। सिलेबस आपको यहाँ पर मिल सकता है इसका। आरबीआई की सबसे अच्छी बात यह है, ये इसमें बुक भी बताता है कि आपको जैसे ये इकोनॉमिक वाला सेक्शन कहाँ से तैयार करना है, तो ये बुकों के नाम बताए गए हैं इन, इन इनके द्वारा। इन बुक से आप पढ़ सकते हैं इन्हें। ये इसका सिलेबस है। तो धन्यवाद दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल Fast Study Planner को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।